Bhopal की BJP सांसद sadhvi pragya के विवादित बयान पर घमासान मचा है। कांग्रेस नेता तहसीन पूनावाला ने उनके खिलाफ पुलिस थाने में शिकायत दर्ज कराई है। इसमें उन्होंने साध्वी के खिलाफ एक्शन लेने को भी कहा है। साध्वी ने एक कार्यक्रम में दरअसल हिंदुओं को अपने घर में तेज चाकू रखने को कहा था। साध्वी ने कहा कि हिंदुओं को आत्मरक्षा का अधिकार है और जरूरत पड़ने पर वो दुश्मनों का सिर कलम कर सकते हैं। sadhvi pragya ने कर्नाटक के शिवमोगा में एक कार्यक्रम में ये बयान दिया था और किस अंदाज में ये जहरीला भाषण उन्होंने वहां पर दिया, आप भी सुनिए।
अपनी लड़कियों को सुरक्षित रखो, अपनी लड़कियों को संस्कारित करो, अपने घर में हथियार रखो। कुछ नहीं तो सब्जी काटने वाला चाकू जरा तेज रखो। स्पष्ट बोल रही हूं, स्पष्ट बोल रही हूं कि हमारे घरों में भी सब्जी काटने के लिए हथियार तेज होना चाहिए। उन्होंने चाकू से हमारे हर्षा को गोदा था, उन्होंने चाकू से हमारे वीरों को, हिंदू वीरों को, बजरंग दल के कार्यकर्ता, भाजपा के कार्यकर्ता, युवा मोर्चा के कार्यकर्ताओं को गोदा है, काटा है। तो हम भी सब्जी काटने वाले चाकुओं को जरा तेज रख लें, पता नहीं कब कैसा मौका आए। तो जब हम, जब हमारा सब्जी अच्छे से कटेगी तो निश्चित रूप से दुश्मनों के मुंह भी और सिर भी अच्छे से कटेंगे। और आत्मरक्षा का तो सबको अधिकार है, आत्मरक्षा का तो सबको अधिकार है।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें IndiaTV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।